नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। तो इस वीडियो में बात करने वाले हैं UP Lekhpal 2022 PET cut off को लेकर के। अभी अगर आप देखेंगे तो यूडीए, एलडीए और एसआई वाला पीईटी कट ऑफ नोटिस जारी हुआ नहीं है, हालांकि एग्जाम डेट पोस्टपोन हो गई है, तो आयोग के पास थोड़ा समय भी मिल गया है और आयोग इस समय पूरी तरह से व्यस्त है। एएनएम की जो भर्ती है महिला स्वास्थ्यकर्ता कार्यकर्ता वाली, 9 तारीख से डीबी है, 18 तक डीबी चलनी है। और अभी आप देखेंगे लगातार नोटिस पर नोटिस जारी हो रही है। कल जो है डीबी का अभिलेख सत्यापन पत्र और उसके साथ में जितने भी डॉक्यूमेंट्स लेटर हैं, 4 अन्य प्रपत्र और एक आपका स्व घोषणा पत्र। फिर आज देखेंगे एक और नोटिस जारी हुआ है, आयु सीमा वाला एक था उसमें। तो डेली जो है कुछ न कुछ एएनएम को लेकर के कार्य हो रहा है और 9 से लेकर के 18 तक आयोग पूरी तरह से व्यस्त रहने वाले हैं। उसमें भी 2 दिन छुट्टी, दो, दो दिन गैप है, यानी 8 दिन में 17,713 एएनएम के जो कैंडिडेट हैं उनकी जो है डीबी होनी है। अब आप यहीं से अंदाज़ा लगा लीजिए कि जूनियर असिस्टेंट में कितने लोग थे, कितने दिन चला डीबी, लोअर पीसेस में कितने बच्चे थे, 1861, 11 से लेकर 26 मई तक डीबी चला। तो बहुत जल्दी ये भर्ती पूरी करवाने की कोशिश है और शायद जो है अभी कम से कम 18, 19, 20 जून तक तो नहीं लग रहा है कि कोई भी नई नोटिस ये लोग किसी अदर भर्ती को लेकर के जारी कर सकते हैं, एक्सेप्ट, एक्सेप्ट केवल सिवाय जूनियर असिस्टेंट 2016 रिजल्ट को लेकर के। और ये रिजल्ट भी अगर आ गया तो आ गया 8 तक, या हो सकता है 9 को भी आ जाए, ठीक है। हो सकता है कि आयोग उस पर काम करे, इधर डीबी चलता रहे। आप देखेंगे डीबी भी चारबाग स्टेशन के पास में एक बप्पा नारायण करके कोई वहाँ पे कॉलेज है, वहाँ पे करवाया जा रहा है, ना कि यूपी ट्रिपल एस सी आयोग में। वहाँ पे स्पेस कम है, यहाँ पर जगह ज़्यादा रहेगा, तो इस वजह से यहाँ पे सबको बुलाया गया है कैंपस में। तो बस यही आ, काम चल रहा है फिलहाल में आयोग पर। कोर्ट वाली देखिए उसमें एक याचिका ऑलरेडी खारिज हो चुकी है इलाहाबाद हाई कोर्ट से, आदित्यनाथ सिंह वाले जो मिनिमम परसेंटाइल रखने की बात कही गई थी। हालांकि तर्क संगत न्याय संगत तो यही लग रहा है कि एक मिनिमम होना चाहिए पीईटी का परसेंटाइल। आप अभी देखेंगे यूडीए एलडीए एसआई वाले में अगर कुछ वैसा ही क्राइटेरिया रखते हैं अगर ये लोग 15 गुना 20 गुना या 30 गुना वाला या एक कट ऑफ डिसाइड करते हैं, तो वहाँ पर भी आप देखेंगे कि शायद जो है 99 के नीचे परसेंटाइल जिनका हो उनको मौका मिले कि न मिले। हालांकि अभी उम्मीद तो 95 के ऊपर वाले भी लोग कर रहे हैं कि हो सकता है कि अधिक लोगों को मौका दिया जाए। वैकेंसी कम है तो इस वजह से हो सकता है कि फॉर्म तो वैसे कम नहीं भरे गए होंगे, फॉर्म कम से कम 15-20 हज़ार फॉर्म तो भरे गए होंगे, ये मेरा एक अनुमान है। तो अभी अगर कुछ अगर होता है, चूँकि देखिए यहाँ पर डेट पोस्टपोन हो गई है तो उसमें ये रीज़न दिया गया था कि अभी यूपी एएनएम, हालांकि उसमें कोई लिखा नहीं, लेकिन हम लोग मतलब अपना ये बता रहे हैं कि इस प्रकार की चीज़ें हो सकती हैं। तो अगर कोई बदलाव होता है पीईटी कट ऑफ में तो उसके लिए फिर क्या करेंगे, वापस से मेंस के लिए पेमेंट कराएंगे। अगर कट ऑफ डाउन करते हैं फिर और बच्चे उसमें एलिजिबल होंगे, फिर जो एलिजिबल होंगे फिर वो लोग अपना एलिजिबिलिटी चेक करेंगे आयोग की ऑफिशियल वेबसाइट पर, उसके बाद फिर से जो है वो लोग पेमेंट करेंगे और फिर तब जा कर के सबके एक साथ एडमिट कार्ड आएंगे। तो एग्ज़ाम हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा फिर इस डेट को। चलिए यूडीए एलडीए का तो फर्स्ट टाइम जारी होगा, लेकिन अभी लेखपाल वाले में थोड़ा सा डाउट अभी भी लग रहा है कि ऐसा ना हो कि आगे और भी लेट करें। अगर कोई बदलाव नहीं होता तो फिर आपका इस डेट को एग्ज़ाम 100% हो जाना है इस बार।
ये एग्ज़ाम आप देखेंगे जो यूडीए एलडीए वाला है उसी दिन आप देखेंगे बहुत सारे लोगों ने रीट का फॉर्म भरा होगा। तेईस चौबीस को रीट का भी एग्ज़ाम है, वहाँ पर भी आप देखेंगे दोनों एग्ज़ाम ओवरलैप हो रहे हैं, क्लैश हो रहे हैं। तो जैसे ही कुछ भी कंफर्म होता है आपको बताया जाएगा। अभी तक कोई भी आयोग से कंफर्म अपडेट नहीं है कि पीईटी कट ऑफ को कम किया जाएगा। कोई अगर बता रहा है तो सिर्फ और सिर्फ अपने स्तर से बता रहा है, कोई भी ऐसे कंफर्म अपडेट आयोग से नहीं है। बाकी मेरा सजेशन ये है कि आप लोग प्रिपरेशन करते रहिए, इसकी भी करते रहिए। जिनको मौका मिला है वो तो करना ही करना है, जिनको नहीं मिला है आप भी थोड़ा सा उम्मीद रख के प्रिपरेशन करते रहिए। साथ ही साथ पीईटी 2022 की प्रिपरेशन आप करते रहिए। अगर आपके और भी फॉर्म हो, बोरिंग टेक्नीशियन वाला, सहायक वाला या फिर फॉरेस्ट गार्ड वाला या कोई अदर एग्जाम हो तो उसकी भी आप प्रिपरेशन करते रहिए, लेकिन करते रहिए। तो जैसे ही आगे की कोई भी अपडेट्स मिलती है आप सभी को नेक्स्ट वीडियो के माध्यम से ऑथेंटिक जानकारी दे दी जाएगी। तो इस वीडियो को आप लोग प्लीज़ सभी लाइक और शेयर कर दीजिएगा, और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।